Good morning class third. Subject है आपका mathematics एंड लेसन नंबर है आपका 11 मेजरमेंट ऑफ टाइम। तो मेजरमेंट ऑफ टाइम में क्लॉक्स हम इसमें कर चुके हैं, कन्वर्जन हमने इसमें लास्ट वीडियो में अपना कंप्लीट कर चुके हैं एंड आज हम करेंगे इसके ऐड करेंगे एडिशन एंड इसके करेंगे हम सब्ट्रैक्शन। तो थोड़ा सा ये डिफरेंट है आज का टॉपिक एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन का, तो इसे हम करेंगे आज। लेसन नंबर है आप, आपका 11 and measurement of time. Page number आपका 141, 42 एंड 43 में आपके कुछ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चंस हैं, वो हम करेंगे आज। और थोड़े से ये क्या हैं, थोड़े डिफरेंट हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला जो आपका ऐड द फॉलोइंग है, इसमें तो सिंपल है ये 93 सेकंड में आपको 39 सेकंड हमने ऐड करने हैं। तो 9 प्लस थ्री कितना हो गया आपका 12, वन यहाँ पे कैरी हो गया तो 9 प्लस वन आपका 10 एंड 10 प्लस थ्री आपका 13। तो ये तो सिंपल सा ऐड है आपका, जैसे हम ऐड करते हैं 132 सेकेंड्स यहाँ पे आपके हो गए हैं। सेकंड वाला भी आपका यहाँ पे सिंपल है, आर है यहाँ पे और यहाँ पे मिनट है, यानी कि देखिए 51 आवर 43 मिनट को आपने प्लस करना है, 15 आवर्स एंड 12 मिनट में आपने प्लस करना है। 3 प्लस टू आपका क्या हो गया 5 एंड 4 प्लस वन आपका क्या हो गया यहाँ पे 5, ठीक है। 1 प्लस फाइव आपका 6 एंड 5 प्लस वन आपका 6। तो ये भी सिंपल आपका क्या है, एडिशन है। अब देखिए यहाँ पे आपका ये थोड़ा सा एडिशन थोड़ा सा डिफरेंट है, कैसे आप देखेंगे। जब भी आप जो हमारे टाइम होते हैं, टाइम का जो आपका ये चैप्टर है जिसमें हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं, तो एडिशन में आपने ये देखना है जब आर और मिनट को हम ऐड करते हैं, अगर आप देखेंगे जब हम मिनट को हम प्लस कर रहे हैं तो अगर ये 60 से ऊपर हो जाता है, ठीक है, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए 60 से अगर ये ऊपर चला जाता है तो उसमें से हमको एक घंटा क्या करना होता है, निकालना होता है और उसे हम आर में क्या कर देते हैं, जोड़ देंगे। कैसे आप देखेंगे, यहाँ पे देखिए 16 hour and 32 minute को हमको ऐड करना है 7 आवर एंड 50 मिनट में। अब कैसे करेंगे देखिए, पहले इन मिनट को हम यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे साइड में रफली इसको हम ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ आपका यहाँ पे देखिए minute thirty two plus fifty कितना हुआ आपका, two plus zero two, three plus five आपका क्या हो गया 82। अब 82 मिनट यहाँ पर आपका हो गया। अब 82 जैसे ही आपका ये यानी कि 60 से आपका 82 क्या हो गया, ये 60 से ज़्यादा है ये 82, तो हम क्या करेंगे इस 82 में से 60 आवर 60 मिनट्स को हम क्या कर लेंगे, निकाल लेंगे, क्योंकि आपको पता है कि एक जो एक घंटा होता है वन आवर में क्या होता है आपका 60 क्या होते हैं मिनट आपके होते हैं। तो ये 82 मिनट हो रहा है ऐड करके, तो इसमें से हम क्या करेंगे 60 मिनट्स को हम क्या कर देंगे, यानी कि एक घंटा इसमें से हम क्या कर लेंगे, माइनस हम कर लेंगे। तो 60 मिनट को हम इसमें से माइनस कर लिया। अब यहाँ पे हमने क्यों नहीं किया माइनस फिफ्टी फाइव मिनट में, क्योंकि ये 60 से क्या है, कम है।
आपने ध्यान रखना है कि सिक्सटी मिनट से अगर आपका मिनट ज़्यादा होते हैं तो आप उसमें सिक्सटी क्या कर देंगे, माइनस हम कर देंगे। यहाँ पे हमने ऐड किया तो आपका एटी टू आया, तो इसीलिए हमने इसमें सिक्सटी को क्या कर दिया, हमने माइनस कर दिया, सिक्सटी मिनट इसमें से निकाल देंगे हम। तो एटी टू माइनस सिक्सटी कितना हो गया आपका, ट्वेंटी टू मिनट। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू मिनट हो गया। एक घंटा हम निकाल चुके हैं सिक्सटी मिनट और आपका एक घंटा कहाँ ऐड हो जाएगा, आपका आवर में, आवर में आपका ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो sixteen plus one plus seven कितना हो गया आपका, ट्वेंटी फोर। तो आंसर कितना आ गया आपका, twenty four hours twenty two minute. तो ये आपने क्या करना है, ध्यान रखना है कि मिनट अगर आपके सिक्सटी से ज़्यादा होते हैं तो आपने एडिशन में से सिक्सटी जो आप मिनट को ऐड करते हैं उसमें से सिक्सटी आपने क्या करना है, माइनस करना है, एक घंटे को निकालना है और उसको आवर में क्या करना है आपने, ऐड आपने करना है। तो ये तभी क्वेश्चंस होंगे जब आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तब आपको अच्छे से समझ में और आएगा। अब यहाँ पे देखिए सब्ट्रैक्शन ऑफ the following भी हम करेंगे, ये भी इसी तरीके से करना है, आपने ध्यान रखना है। देखिए 48 सेकंड में से 11 सेकंड, तो ये तो सिंपल सा आपका माइनस करना हुआ। ठीक है, 8 माइनस वन आपका 7 एंड 4 माइनस वन आपका 3, तो कितना आपका आंसर है 37 सेकेंड्स। अब दूसरा क्वेश्चन क्या है आपका, आर मिनट यानी कि 18 आवर 6 मिनट में से आपने माइनस करना है 12 आवर 14 मिनट। अब यहाँ पे देखिए 6 में से आप 14 को हम माइनस नहीं कर सकते, तो और टाइम हम क्या करते हैं जब हमें are and minute में नहीं होता या हमारी कोई दूसरी मेज़रमेंट की यूनिट्स होती हैं उसमें, तो हम सिंपल यहाँ पे से 8 से हम क्या कर लेते, यहाँ पे क्या ले लेते हम कैरी ले लेते। लेकिन यहाँ पे बात क्या है, यहाँ पे यूनिट्स यहाँ पे डिफरेंट हो जाती हैं। यहाँ पे ये देखिए ये आपका आर है और ये आपका क्या है मिनट। तो 6 में से हमारा 14 हम माइनस नहीं कर सकते, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हम क्या कर लेंगे, एक घंटा हम लेके यहाँ कर लेंगे, आर से हम ले लेंगे। तो वन आवर में आपको पता है एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट होते हैं। तो इस 60 मिनट में हम 6 को हम क्या कर देंगे, ऐड हम कर देंगे, तब हमारा कितना बन जाएगा, ये 66 मिनट हमारा यहाँ पे बन जाएगा। उसके बाद हम 66 मिनट हमारा बन गया है, तो अब हम इसमें से 14 को क्या कर सकते हैं, माइनस हम इसमें कर सकते हैं। तो 66 माइनस 14 तो कितना है आपका 52 मिनट। यहाँ पे कितना बच गया आपका, 17 आवर बच गया। तो 17 में से 12 आपका माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 5 आवर. तो आंसर कितना हो गया आपका 5 आवर 52 मिनट। ठीक है, तो यही आपने ध्यान रखना है, प्लस माइनस के बहुत आराम से और बहुत सो अच्छे से करना है, इसको अच्छे से समझेंगे आप और इसकी प्रैक्टिस करेंगे। ये थोड़ा और एडिशन से सब्ट्रैक्शन से क्या है, थोड़ा सा क्या है ये डिफरेंट है। ठीक है, तो इसको ध्यान से करना है आपने। तो पेज नंबर आपके 143 में भी यहाँ पे आपके सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चंस हैं, ये आप प्रैक्टिस करते रहेंगे। एंड पेज नंबर 142 में भी है आपके क्वेश्चन एंड पेज नंबर 141 में भी आपके ये क्वेश्चंस हैं। So thank you class.